ट्वेल्थ क्लास इतिहास, अध्याय एक, पाँच और दस के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न निम्न प्रकार हैं। एक, हड़प्पा सभ्यता के किस स्थल से जूते हुए खेत के साक्ष्य मिले हैं? दो, भारतीय पुरातत्व का जनक किसे कहा जाता है? तीन, मनके बनाने के लिए कौन सी बस्ती प्रसिद्ध थी? चार, मोहनजोदड़ो का उत्खनन कार्य किसके नेतृत्व में किया गया वह कब? पाँच, अवतल चकिया हड़प्पाई सभ्यता किस किस स्थान से प्राप्त हुई? छः, विशाल स्नानागार कहाँ स्थित हैं? सात, अर्ली इंडस सिविलाइजेशन नामक पुस्तक के रचयिता कौन थे? आठ, the story of Indian archaeology के रचयिता कौन थे? नौ, सिंधु घाटी सभ्यता की खोज कब व किसने की थी? दस, हड़प्पा सभ्यता के गृह स्थापत्य की दो विशेषता बताइए। ग्यारह, एडी से क्या तात्पर्य है? बारह, चोलिस्तान कहाँ स्थित है? तेरह, शंख से बनी वस्तुओं के निर्माण के विशिष्ट केंद्र कौन से हैं? चौदह, अंग्रेजी में बीसी का तात्पर्य क्या है? पंद्रह, हड़प्पा सभ्यता में किन जानवरों की हड्डियां प्राप्त हुई है? सोलह, बालाकोट और नागेश्वर किस वस्तु के निर्माण के लिए प्रसिद्ध हैं? सत्रह, हड़प्पा सभ्यता के पतन के चार कारणों का उल्लेख करो। अठारह, हड़प्पा सभ्यता में मन के बनाने की दो प्रमुख स्थानों का उल्लेख करो। उन्नीस, चन्हुदड़ो क्यों प्रसिद्ध है? बीस, मोहनजोदड़ो के नगर को किन दो भागों में विभाजित किया गया? इक्कीस, हड़प्पा सभ्यता के किस स्थल से नहरों के अवशेष मिले हैं? बाईस, पुरातत्वविदों द्वारा खोजे गए विलासिता की वस्तुओं का उल्लेख करो। तेईस, हड़प्पा सभ्यता की प्रमुख शिल्प कार्यों का उल्लेख कीजिए। चौबीस, हड़प्पा मोहर किससे बनाई गई? पच्चीस, हड़प्पा सभ्यता का काल निर्धारण कीजिए। छब्बीस, मिट्टी से बने हल के प्रतिरूप किस स्थान से प्राप्त हुए हैं? सत्ताईस, सिंधु घाटी सभ्यता की सबसे विशिष्ट पुरावस्तु कौन सी है? अट्ठाईस, हड़प्पा लिपि में चिन्हों की कुल संख्या कितनी है? उनतीस, पुरातत्वविदों द्वारा खोजी गई उपयोगी वस्तुओं का उल्लेख करो। तीस, हड़प्पा पूर्व की बस्तियों की क्या विशेषता थी? इकतीस, हड़प्पा सभ्यता में महंगी तथा दुर्लभ वस्तुएं कहाँ से प्राप्त हुईं? बत्तीस, पुरावस्तुओं के आधार पर बताइए कि हड़प्पावासी किसकी पूजा करते थे। तैंतीस, उत्तर हड़प्पा संस्कृति से क्या अभिप्राय है? चौंतीस, हड़प्पावासी तांबा और सोना कहाँ से मंगवाते थे? पैंतीस, भारत का सबसे आरंभिक धार्मिक ग्रंथ कौन सा है? छत्तीस, रेहला का लेखक कौन था? सैंतीस, travels in the Mughal empire नामक ग्रंथ का रचयिता कौन था? अड़तीस, बनिया पेशे से क्या था? उनतालीस, बनिया ने अपनी मुख्य कृति को फ्रांस के किस शासक को समर्पित किया था? चालीस, किताब उल हिंद का रचयिता कौन था? यह किताब किस भाषा में लिखी है? इकतालीस, शरिया का क्या अर्थ है? बयालीस, इब्न बतूता ने भारत की किस प्रणाली की कुशलता का उल्लेख किया है? तैंतालीस, दुआर्ते बरबोस कौन था? चौवालीस, यूरोप के दो यात्रियों के नाम लिखे जिन्होंने भारतीय कृषकों की गरीबी का वर्णन किया था। पैंतालीस, बनिया में भारत की कृषि की किन दो विशेषताओं का उल्लेख किया है? छियालीस, इब्न बतूता बनिया अलबरूनी कहाँ के निवासी थे? सैंतालीस, अलबरूनी किसके साथ भारत आया था? अड़तालीस, इब्न बतूता ने कौन सी वनस्पतिक उपजों का रोचक वर्णन किया? उनचास, बनिया में भारत में पाई जाने वाली सती प्रथा किस प्रकार का विवरण किया? पचास, भारत में उपनिवेश से पहले अधिशेष का अधिग्रहण राज होता था, यह तर्क किसने दिया?
इक्यावन, इब्न बतूता भारत कब पहुंचा? बावन, बनिया ने मुगलकालीन नगरों को क्या कहा था? तिरपन, पेलसर्ट ने भारत की कौन सी सामाजिक समस्या की ओर ध्यान आकृष्ट किया? चौवन, मोहम्मद तुगलक के कहने पर इब्न बतूता ने कहाँ की यात्रा की? पचपन, इब्न बतूता अनेक देशों की यात्रा करने के बाद स्वदेश का पहुंचा। छप्पन, इब्न बतूता ने किस शहर को भारत का सबसे बड़ा शहर बताया? सत्तावन, अमला किसे कहा जाता था? अट्ठावन, बंगाल में किस क्षेत्र के जोतदार अधिक शक्तिशाली थे? उनसठ, इब्न बतूता की यात्रा का वृतांत किस भाषा में है? साठ, अलबरूनी की पुस्तक किस भाषा में है? इकसठ, अलबरूनी द्वारा किन दो ग्रंथों का संस्कृत में अनुवाद किया गया? बासठ, ताराबाबाद किसे कहा जाता है? तिरसठ, दासों को प्राय किस कार्य के लिए प्रयुक्त किया जाता था? चौंसठ, जाति व्यवस्था के विषय में अलबरूनी का विवरण किन ग्रंथों पर आधारित था? पैंसठ, इब्न बतूता के अनुसार दिल्ली में कितने दरवाजे थे वह सबसे बड़े दरवाजे का क्या नाम था? छियासठ, बनिया भारत कितने वर्ष रहा था? सड़सठ, बनिया की यात्रा का वृतांत कब व कहाँ प्रकाशित हुआ? अड़सठ, अलबरूनी के अनुसार फ्रांस का समाज किन चार वर्गों में विभाजित था? उनहत्तर, इस्तिमरारी कर सबसे पहले कब व कहाँ लागू किया गया? सत्तर, जमींदारों द्वारा राजस्व वसूलने वाला अधिकारी क्या कहलाता था? इकहत्तर, संतानों का नेतृत्व किसने किया? बहत्तर, भारत में सर्वप्रथम औपनिवेशिक शासन कहाँ स्थापित हुआ? तिहत्तर, पांचवी रिपोर्ट ब्रिटिश संसद में कब पेश हुई? चौहत्तर, रेगुलेटिंग एक्ट कब पारित हुआ? पचहत्तर, रैयतवाड़ी क्या थी, इसे कहाँ लागू किया गया? छिहत्तर, दक्कन दंगा आयोग की रिपोर्ट ब्रिटिश संसद में कब प्रस्तुत की गई? सतहत्तर, रैयत शब्द का प्रयोग अंग्रेजों ने किसके लिए किया? अठहत्तर, बंगाल में जोतदार किन नामों से जाने जाते थे? उन्यासी, बुकानन कौन था? अस्सी, पांचवी रिपोर्ट से क्या अभिप्राय है? इक्यासी, साहूकार किसानों को ऋण देने से क्यों निकाल कर रहे थे? बयासी, अंग्रेजों की भू राजस्व संबंधित कौन कौन से तीन प्रणालियां प्रचलित थी? तिरासी, संथाल कौन थे? चौरासी, रैयत द्वारा साहूकारों के द्वारा अंग्रेजों को दिए गए प्रार्थना पत्र में उल्लेखित शिकायतों का उल्लेख करो। पिचासी, पांचवी बोर्ड किसके द्वारा तैयार की गई? छियासी, किन कारणों से भारतीय दस्तकार बेकार हो गए? सतासी, धनी किसान के लिए किस शब्द का प्रयोग किया जाता है? अठासी, बंगाल में सत्रह सौ तिरानवे के समय गवर्नर जनरल कौन था? नवासी, संथाल लोग अंग्रेजों को आदर्श निवासी क्यों लगे? नब्बे, ब्रिटिश काल में दक्कन दंगा होने का मुख्य कारण बताइए। इक्यानवे, अमेरिका में गृह युद्ध कब प्रारंभ हुआ? बानवे, जोतदारों की जमीन का काफी बड़ा भाग किनके द्वारा जोता जाता था? तिरानवे, उदाल और हल किन लोगों के जीवन का प्रतीक माना जाता है? चौरानवे, पहाड़ी लोग किस प्रकार खेती करते हैं? पचानवे, संथालो शक्ति का प्रतीक क्या था? छियानवे, रैयत व शिकमी रैयत में क्या संबंध था? सत्तानवे, अठारह सौ इकसठ में कहाँ गृह युद्ध प्रारंभ हुआ? अट्ठानवे, दामिने कोह से आप क्या समझते हैं? निन्यानवे, अठारह सौ साठ से पहले ब्रिटिश में कपास का आयात कहाँ से होता था? सौ, ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल की दीवानी कब प्राप्त हुई है?